आये फिरी से एक बर आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर निपकर करेकर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मों दधा इस्टम की तग्यों महाराष्ठ में अकुला में प्रैक्टिस करता हूं कभी बच्चे हमारे पास में आते रहते हैं माबाप को लेके आते हैं और बोलते हैं पढ़ाई में इंट्रेस्ट नहीं है पढ़ाई करता ने अच्छे मांस लाता ने बच्चे की जब टेस्ट लेते हैं तो बड़ा इंट्लिजेंट रहता है कभी अच्छे मार्क उसने लिए पढ़ाई में इतना नहीं है माबब क्या चाहते हैं माबब यह चाहते कि पढ़ाई करो पढ़ाई करो स्कूल में जाओ ज्यादा मास लो हमने कितने सारे लोग देखे हुए कि उनको 2-3-3-4 डिग्रीज है अच्छे-च्छे डिग्रीज है और तभी भी वो खाली-बिली घुम रहे हैं या एकादे स्कूल में या एकादे प्राइवेट कमपनी में प्योंकि नोकरी कर रहे हैं तो डिग्रीज लेके कुछ होने वाला है नहीं डिग्रीज लेके हम सिर्फ नौलेज का एक रोबो तयार कर रहे हैं असली क्या जरूरी है असली जरूरी है कि उनको लाइब जीने के जीवन जीने क कोशल ले सिखाना बोजिरू है बच्चों को हर बच्चे ने कोई डॉक्टर वकील इंजिनियर आर्किटेक्ट या कोई सरकारी अधिकारी नहीं बनने का है हमारे परिजीत है वो अपने बच्चों को बड़े शहर में शिफ्ट करके लेके गए क्योंकि एक बच्चे को बनना था बैड्मिंटन का चैंपियन वोल्ड चैंपियन उसका वो गोल था तो उसको वह शिफ्ट कर दिया हूँ वह स्कूल में ठीक है जितना पढ़ सकता है उतना बड़ेगा मगर हम देखेंगे कि वह उसको जादा से जादा बैड्मिंटन में वो कैसा कोचिंग मिलेंगा और इसा हो एक्सिल करेगा और दूसरा लड़का जो उसको चेस में इंट्रेस्ट है और वो करियर उसमें बनाना चाहता है लोग तो उनको काफी बोले चेस के करियर हो सकता है बैड्मिंटन के करियर हो सकता है मगर वो पक्या है तो कि इन्फरमिशन अंदर डाल डालके डाल डा लगता है कि स्कूल में बच्चों को बढ़ाई के साथ मतलब आधा समय नहीं है प्रैक्टिकली सेवान को क्या प्राब्लम आथे जीवन होता है अलग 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 उनको कोशे ले सिखाते जाएंगे मार्केट में कैस क्योंकि हमने देखा है कि अभी मैंने खुद ने मुद्धे किया हुआ है Mbbs के पूरे पतलब पूरे डिगरी लेने तक यह वह आदमी मीडी किया वहां तक हमको यह भदा कर्सक्राइब करना प्रैक्टीस में क्या प्राबलम्स आती है हमने एधित प्रände प्रेक्टीस चलूगी श्मने उसको कैसा अप्रेस करें उसमें बाकि क्या क्या तक्लीब है या कभी सिखा है नहीं कॉलेज में ग्यान बहुत दिया तो वो देना ज़रुरी है कि actually आप जब life में जाते हो तो life में क्या क्या ज़रुरी है क्योंकि यह ग्यान तो आपको कमरे में सिर्फ बेटे बेटे पेशेंट दपास दपास दे आएगा तो actually life में कितने problem है hospital चलाना है तो क्या problem है लोगों के साथ में कैसा बरताओ करेंगे ये ग्यान कहीं दिया ही नहीं उनको ये करना है कि बच्चों को पढ़ाई की लट लगाना या पढ़ाई के इसमें उनको पीछे लगाना पढ़ाई करो पढ़ाई करो पढ़ाई करो इसके साथ साथ उनको बाकी भी हम सिखाते है जीवन के कोशन ले सिखाते है तो एक अच्छे इंसान अच्छे नागरिक बन सकेंगे और जीवन में वो सफल हो जाएगे जॉप कोई भी खराब या कोई भी बुरा या कोई भी वेकार नहीं होता है ऐसा नहीं कि उसने डॉक्टरी की डिगरी किया मतलब भी अच्छा सफल इनसान हो जाएं काफी सारे डॉक्टर आपको मिलेंगे कि वो डॉक्टर बनने के बाद में भी वो असफल है और काफी सारे ऐसे लोगों कि अनफड है मगर बड़े-बड़े कंपणियों के मालिक है इसका ये भी मतलब नहीं कि पढ़ाई नहीं करना पढ़ाई करना तो जरूरी है मगर पढ़ाई कर पढ़ाई कि साथ-साथ बाकी भी जीवन के कोशिले हम सिखा थे और वह उनको अलग-अलग तरीके से हम सिखाते हैं अलग-अलग जगह लेकर जा 시작 खाते हैं आज कि अने माला है तो वह हमारे स्कुल में हमारे कॉलेजास में वह सिखाना ज़रूरी है हम यह सिखाते हैं तो बच्चों को डेफिनेटली एक जिवन जिने का अच्छा नया अंदाज मिलेगा नया तरीका मिलेगा तो माबाप के लिए मेरा संदेश रहेगा कि बच्चों को जभी जभी छुटिया रहती है जब तो यह ट्यूशन वो ट्यूशन और पढ़ो और पढ़ो इसके बाद इसके बदले यदि उनको बाकी सिखाते हैं चीजे मार्केट में कैसे घरेदी कैसे करना टैक्स क्या होता है इस भी एक हुझा यदि जब करते हैं तो वहां केर लेना चीजे बाद हुझाब में टैक्सितस कोने से में उस की लिए भी जाते हैं तो वह कैसा वे करेंगे लोगों के साथ में कैसा वर्था ओकर्ए टीम कडिसी बील्ल करेंगे अपना गुरुप में काम करेंगे इस न के गटेंगे और गुरुप में काम करने में क्या तकलिप आती हैनकर घृतिए तो क्या पावर है, कम्युनिकेशन स्किल्स है, है ना, टाइम मैनेजमेंट स्किल्स है, तो ये कैसा करना ये भी बहुत जरूर है, और ये पेरेंट्स अपने बच्चों को सिखा थे, तो एक सफल नागरिक डेफिनेटली तायर हो जाएगा, ये हमारा जो मकसत है, ये सब के लिए मानसिक स्वास जिरो, इसन मुक्त भारत, इसमें आप जरूर हाथ लगा सकते हो, अपना सजयोक सहकार्य दे सकते हो, ये वीडियो आपको अच्छा लगा, तो जोरो लोगों को शेर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, बेल आगोन आतना, उसके उपर क्लिक करो, ताकि मेरी वीडियो के नोड़िक आपको सबसे पहली बार आजाए, ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यमा, धन्यमा, ये वीडियो 5, ताकि मेरी वीडियो त्यक्ष्ट लॉैंट के लिए और की ओंड हुत-बहुत लाइब के लिए झाल झाल